महाराष्ट्र की सबसे बड़ी मिर्च की मंडी नंदुरबार कृषि उपज मंडी समिति में लाल मिर्च की खरीदी शुरू हो चुकी है। इस समय मंडी में किसानों को अच्छा रेट भी मिल रहा है। लंबे इंतजार के बाद अच्छा दाम मिलना शुरू हो चुका है। मंडी में किसानों को 4000 से 5000 रुपये प्रति क्विंटल का दाम मिल रहा है। अच्छा रेट मिलने से किसान काफी संतुष्ट हैं। वहीं मंडी में इस समय मिर्च की 1000 से 1500 क्विंटल मिर्च की आवक पहुँच रही है। व्यापारियों का अनुमान है कि दशहरे के बाद आवक में भारी बढ़ोतरी हो सकती है। नंदुरबार बाजार समिति में मिर्च का आवक जिले से ही नहीं देश के अन्य भागों से भी किया जाता है। वहीं पिछले साल के मुकाबले इस साल किसानों को अच्छा दाम मिलना शुरू हुआ है और जिले में 2500 हेक्टेयर में मिर्च की खेती की गई है। मिर्च की कीमतों में और भी बढ़ोतरी की उम्मीद है। दरअसल मिर्च की क्वालिटी के हिसाब से मिर्च की कीमत 5000 से 6000 रुपये तक मिल रही है। इस साल मौसम अच्छा रहेगा और मंडी समिति में मिर्च की रिकॉर्ड आवक होने की संभावना है। इस खरीफ मौसम में मिर्च के लिए आवश्यक पोषक वातावरण के कारण मिर्च की पैदावार में वृद्धि हो रही है और लाल मिर्च के अच्छे दाम देखने को मिले हैं, इसलिए किसानों ने मिर्च की खेती पर जोर दिया। हालाँकि बारिश के कारण किसान सहित व्यापारियों को भी काफी नुकसान झेलना पड़ा था, लेकिन अब अनुमान है कि दशहरे के बाद ही बाहर के व्यापारी मिर्च खरीदने आ सकते हैं, इसलिए कीमतों में और बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है। साथ ही बाजारों में आवक भी अच्छी पहुँच रही है। जहाँ मिर्च सुखाई जाती है वहाँ व्यापारियों को इस साल जगह की समस्या का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उन जगहों पर अब प्लांट बनने शुरू हो गए हैं, जिसके चलते अब व्यापारी सरकार से मांग कर रहे हैं कि सरकार मिर्च कारोबारियों के लिए स्थायी जगह मुहैया कराए। व्यापारियों का कहना है कि राज्य सरकार महाराष्ट्र के सबसे बड़े मिर्च उत्पादक जिले में मिर्च पार्क बनाने पर क्यों ध्यान नहीं दे रही, जबकि ये सबसे बड़े पैमाने पर यहाँ पर अन्य राज्यों और विदेशों से भी मिर्च भेजी जाती है। नंदुरबार जिले के 2500 हेक्टेयर में मिर्च की खेती की जाती है। इसे जून के महीने में लगाया जाता है और हरी मिर्च रोपण के बाद तीन से चार महीने में पैदा होती है। हरी मिर्च का उत्पादन दिसंबर तक होता है और इसके बाद एक महीने के भीतर लाल मिर्च का उत्पादन होता है। लाल मिर्च पर जब पेड़ पर ही लाल मिर्च हो जाती है तब उसकी छटाई शुरू हो जाती है। कटाई आमतौर पर जनवरी के अंत में की जाती है और इसके बाद मिर्च को सूखे के लिए लाल मिर्च बनाया जाता है। लेकिन इस साल जगह कम पड़ने से लाल मिर्च सुखाने में व्यापारियों को काफ़ी दिक्कत आ रही है। लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि आने वाले दिनों में लाल मिर्च की कीमतें बढ़ सकती हैं। Bureau report, market times TV.